लीजिए सुनिए Jaishankar Prasad की लिखी कहानी, परिवर्तन। वाचन समीर गोस्वामी का है। चंद्रदेव ने एक दिन इस जनाकीर्ण संसार में अपने को अकस्मात ही समाज के लिए अत्यंत आवश्यक मनुष्य समझ लिया और समाज भी उसकी आवश्यकता का अनुभव करने लगा। छोटे से उपनगर में प्रयाग विश्वविद्यालय से लौटकर जब उसने अपनी ज्ञान गरिमा का प्रभाव वहाँ के सीधे सादे निवासियों पर डाला तो लोग आश्चर्यचकित होकर सम्भ्रम से उसकी ओर देखने लगे, जैसे कोई जौहरी हीरा-पन्ना परखता हो। उसकी थोड़ी सी सम्पत्ति बिसातखाने की दुकान और रुपयों का लेन देन और उसका शारीरिक गठन सौंदर्य का सहायक बन गया। कुछ लोग तो आश्चर्य करते थे कि वो कहीं का जज और कलेक्टर न होकर ये छोटी सी दुकानदारी क्यों चला रहा है, किंतु बातों में चंद्रदेव स्वतंत्र व्यवसाय की प्रशंसा के पुल बाँध देता और नौकरी की नरक से उपमा दे देता। तब उसकी कर्तव्य परायणता का वास्तविक मूल्य लोगों की समझ में आ जाता। ये तो हुई बाहर की बात। भीतर अपने अंतःकरण में चंद्रदेव इस बात को अच्छी तरह तौल चुका था कि जज कलेक्टर तो क्या, वो कहीं किरानी होने की भी क्षमता नहीं रखता था। तब थोड़ा सा विनय और त्याग का यश लेते हुए संसार के सहज लब्ध सुख को वो क्यों छोड़ दे। अध्यापकों के रटे हुए व्याख्यान उसके कानों में अभी गूंज रहे थे। पवित्रता, मलिनता, पुण्य और पाप उसके लिए गंभीर प्रश्न न थे। वो तर्कों के बल पर उनसे नित्य खिलवाड़ किया करता और भीतर घर में जो एक सुंदर स्त्री थी, उसके प्रति अपने संपूर्ण असंतोष को दार्शनिक वातावरण में ढककर निर्मल वैराग्य की संसार से निर्लिप्त रहने की चर्चा भी उन भोले भाले सहयोगियों में किया ही करता। चंद्रदेव की इस प्रकृति से ऊब कर उसकी पत्नी मालती प्रायः अपनी माँ के पास अधिक रहने लगी, किंतु जब लौट कर आती तो गृहस्थी में उसी कृत्रिम वैराग्य का अभिनय उसे खला करता। चंद्रदेव ग्यारह बजे तक दुकान का काम देखकर, गप लड़ाकर, उपदेश देकर और व्याख्यान सुनाकर जब घर में आता, तब एक बड़ी दयनीय स्थिति उत्पन्न होकर उस साधारणतः सजे हुए मालती के कमरे को और भी मलिन बना देती। फिर तो मालती मुँह ढककर आँसू गिराने के अतिरिक्त और कर ही क्या सकती थी। यद्यपि चंद्रदेव का बाह्य आचरण उसके चरित्र के संबंध में सशंक होने का किसी को अवसर नहीं देता था, तथापि मालती अपने चादर से ढके हुए अंधकार में अपनी सौत की कल्पना करने के लिए स्वतंत्र थी ही। वो धीरे धीरे रुगणा हो गई। एक दिन चंद्रदेव के पास बैठने वालों ने सुना कि वो कहीं बाहर जाने वाला है। दूसरे दिन चंद्रदेव की स्त्री भक्ति की चर्चा छिड़ी। सब लोग कहने लगे, चंद्रदेव कितना उदार सहृदय व्यक्ति है। स्त्री के स्वास्थ्य के लिए कौन इतना रुपया खर्च करके पहाड़ जाता है? कम से कम नगर में तो कोई भी नहीं। चंद्रदेव ने बहुत गंभीरता से मित्रों में कहा, भाई क्या करूँ? मालती को जब यक्षमा हो गया है, तब तो पहाड़ लेवा जाना अनिवार्य है। रुपया पैसा तो आता जाता रहेगा। सब लोगों ने इसका समर्थन किया। चंद्रदेव पहाड़ चलने को प्रस्तुत हुआ। विवश होकर मालती को भी जाना ही पड़ा। लोक लाज भी तो कुछ है, और जबकि सम्मानपूर्वक पति अपना कर्तव्य पालन कर रहा हो तो स्त्री अस्वीकार कैसे कर सकती? इस एकांत में जब पति और पत्नी दोनों ही एक दूसरे के सामने चौबीसों घंटे रहने लगे, तब आवरण का व्यापार अधिक नहीं चल सकता था। बाध्य होकर चंद्रदेव को सहायता तत्पर बनना पड़ा। सहायता में तत्पर होना सामाजिक प्राणी का जन्म सिद्ध स्वभाव, संभवतः मनुष्यता का पूर्ण निर्देशन है, परंतु चंद्रदेव के पास तो दूसरा उपाय ही नहीं था। इसलिए सहायता का बाह्य प्रदर्शन धीरे धीरे वास्तविक होने लगा। एक दिन मालती चीड़ के वृक्ष की छाया में बैठी हुई बादलों की दौड़ धूप देख रही थी और मन ही मन विचार कर रही थी चंद्रदेव के सेवा अभिनय पर। सहसा उसका जी भर आया। वो पहाड़ी रंगीन संध्या की तरह किसी मानसिक वेदना से लाल पीली हो उठी। उसे अपने ऊपर क्रोध आया। उसी समय चंद्रदेव ने, जो उससे कुछ दूर बैठा था, पुकार कर कहा, मालती, अब चलो ना, थक गई हो ना? वहीं तो सामने पहुँचना है। तुम्हें जल्दी हो तो चले जाओ, बूटी को भेज दो, मैं उसके साथ चली आऊँगी। अच्छा कहकर चंद्रदेव आज्ञाकारी अनुचर की तरह चला। वो तनिक भी विरोध करके अपने स्नेह प्रदर्शन में कमी करना नहीं चाहता था। मालती अविचल बैठी रही। थोड़ी देर में बूटी आई, परंतु मालती को उसके आने में विलंब समझ पड़ा। वो इसके पहले भी पहुँच सकती थी। मालती के लिए पहाड़ी युवती बूटी परिचारिका के रूप में रख ली गई थी। कि नाटी सी गोल मटोल स्त्री गेंद की तरह उछलती चलती थी बात बात पर हंसती और फिर उस हँसी को छिपाने का प्रयत्न करती रहती। बूटी ने कहा, चलिए, अब तो किरणें डूब रही हैं और मुझे भी काम निपटाकर छुट्टी पर जाना है। छुट्टी? आश्चर्य से झल्लाकर मालती ने कहा, हाँ, अब मैं काम न करूँगी। क्यों? तुझे क्या हो गया बूटी? मेरा ब्याह इसी महीने में हो जाएगा। कहते हुए उस स्वतंत्र युवती ने हंस दिया। वन की हरणी अपने आप जाल में फंसने क्यों जा रही है? मालती को आश्चर्य हुआ। उसने चलते चलते पूछा, भला तुझे दूल्हा कहाँ मिल गया? ओहो, तब आप लोग क्या जाने कि हम लोगों के ब्याह की बात पक्की हुए आठ बरस हो गए। नीलाधर चला गया था लखनऊ कमाने, और मैंने भी हर साल यहीं नौकरी करके कुछ ना कुछ यही पांच सौ रुपये बचा लिए हैं। अब वो भी एक हज़ार और गहने लेकर परसों पहुँच जाएगा। फिर हम लोग ऊँचे पहाड़ पर अपने गाँव में चले जाएँगे। वहीं हम लोगों का घर बसेगा, खेती कर लूँगी। बाल बच्चों के लिए भी तो कुछ चाहिए, फिर चाहिए बुढ़ापे के लिए, जिन पहाड़ों में कष्टपूर्ण जीवन यात्रा के लिए अत्यंत आवश्यक है।
वो प्रसन्नता से बातें करती उछलती हुई चली जा रही थी और मालती हांफने लगी थी। मालती ने कहा तो क्यों दौड़ी जा रही है? अभी ही तेरा दूल्हा नहीं मिला जा रहा है। कमरे में दोनों ओर पलंग बिछे थे। मच्छरदानी में दो व्यक्ति सोने का अभिनय कर रहे थे। चंद्रदेव सोच रहे थे, ये बूटी अपनी कमाई से घर बसाने जा रही है। कितना प्रगाढ़ प्रेम इन दोनों में होगा। और मालती बिना कुछ हाथ पैर हिलाए डुलाए अपनी संपूर्ण शक्ति से निष्क्रिय प्रतिरोध करती हुई सुख भोग करने पर भी असंतुष्ट। चंद्रदेव था तार्किक। वो सोचने लगा, तब क्या मुझे इसे प्रसन्न करने की चेष्टा छोड़ देनी चाहिए? मरे चाहे जिए, मैंने क्या नहीं किया इसके लिए? फिर भी भौहें चढ़ी ही रहे तो मैं क्या करूँ? मुझे क्या मिलता है इस हृदयहीन बोझ को ढोने से? बस, अब मैं घर चलूँगा। फिर मालती के बाद एक दूसरी स्त्री, अरे, वो कितनी आज्ञाकारिणी, किंतु क्या ये मर जाएगी? मनुष्य कितना स्वार्थी है, फिर मैं ही क्यों नहीं मर जाऊँ? किंतु पहले कौन मरे? मेरे मर जाने पर वो जीती रहेगी। इसके लिए लोग कितने ही तरह के कलंक, कितनी बुराई की बात सोचेंगे। और यही जाने क्या कर बैठे? तब इसे तो लज्जित होना ही पड़ेगा। मुझे भी स्वर्ग में कितना अपमान भोगना पड़ेगा। मालती के मरने के बाद लोकापवाद से मुक्त मैं दूसरा ब्याह करूँगा और पतिव्रता मालती स्वर्ग में भी मेरी शुभकामना करेगी। तो फिर यही ठीक रहा। मान की रक्षा के लिए लोग कितने बड़े बड़े बलिदान कर चुके हैं। क्या मैं उनका अनुकरण नहीं कर सकता? मालती सम्मान की वेदी पर बलि चढ़े, वही पहले मरे, फिर देखा जाएगा। राम की तरह एक पत्नी व्रत कर सकूँगा तो कर लूँगा, नहीं तो चंद्रदेव की खुली आँखों के सामने मच्छरदानी के जालीदार कपड़े पर एक चित्र खिंचा। एक युवती मुस्कुराती हुई चाय की प्याली बढ़ा रही है। चंद्रदेव ने ना पीने की सूचना पहले ही दे दी थी, फिर भी उसके अनुनय में बड़ी तरावट थी। उस युवती के रोम रोम कहते थे, ले लो। चंद्रदेव ये स्वप्न देखकर निश्चिंत सो गया। उसने अपने बनावटी उपचार का, सेवा भाव का अंत कर लिया था। दूसरी मच्छरदानी में थकी हुई मालती थी। सोने के पहले उसे अपने ही ऊपर रोष आ गया था। वो क्यों न ऐसी हुई कि चंद्रदेव उसके चरणों में लूटता, उसके मान को, उसके प्रणय रोष को धीरे धीरे सहलाया करता। तब क्या वैसी होने की चेष्टा करे, किंतु अब करके क्या होगा? जब यौवन का उल्लास था, कुसुम में मकरंद था, चांदनी पर मेघ की छाया न थी, तब न कर सकी तो अब क्या? बूटी साधारण मजूरी करके स्वस्थ, सुंदर आकर्षण और आदर की पात्र बन सकती है। उसका यौवन ढालवें पथ की ओर मुँह किए है, फिर भी उसमें कितना उल्लास है।
ये आत्मविश्वास, यही तो जीवन है, किंतु क्या मैं पा सकती हूँ? क्या मेरे अंग फिर से गुदगुदे हो जाएँगे? लाली दौड़ावेगी, हृदय में उच्छृंखल उल्लास, हँसी से भरा आनंद नाचने लगेगा। उसने एक बार अपने दुर्बल हाथों को उठाकर देखा कि चूड़ियाँ कलाई से बहुत नीचे खिसक आई थी। सहसा उसे स्मरण हुआ कि वो बूटी से अभी दो बरस छोटी है। दो बरस में वो स्वस्थ, सुंदर हष्ट पुष्ट और हंसमुख हो सकती है। होकर रहेगी। वो मरेगी नहीं, ना, कभी नहीं। चंद्रदेव को दूसरे का न होने देगी। विचार करते करते फिर सो गई। सवेरे दोनों मच्छरदानियाँ उठी। चंद्रदेव ने मालती को देखा, वो प्रसन्न थी। उसके कपोलों का रंग बदल गया था। उसे भ्रम हुआ। क्या? उसने आँखें मिचमिचाकर फिर देखा। इस क्रिया पर मालती हंस पड़ी। चंद्रदेव झल्लाकर उठ बैठा। वो कहना चाहता था कि मैं चलना चाहता हूँ, रुपए का अभाव है। कब तक यहाँ पहाड़ पर पड़ा रहूँगा? तुम्हारा अच्छा होना असंभव है। मजूरनी भी छोड़कर चली गई। और भी अनेक असुविधाएँ हैं। मैं तो चलूँगा, परंतु वो कह ना पाया। कुछ सोच रहा था। निष्ठुर प्रहार करने में हिचक रहा था। सहसा मालती पास चली आई। मच्छरदानी उठाकर मुस्कुराती हुई बोली, चलो घर चलें। अब तो मैं अच्छी हूँ। चंद्रदेव ने आश्चर्य से देखा कि मालती दुर्बल है, किंतु रोग के लक्षण नहीं है। उसके अंग अंग पर स्वाभाविक रंग प्रसन्नता बनकर खेल रहा था। अभी आप सुन रहे थे Jaishankar Prasad की लिखी कहानी, परिवर्तन। वाचन समीर गोस्वामी का था।